हेलो स्टुनेंट्स, वेलकम तो बायमेंटर्स क्लासेज अनलाइन, तोड़े वी आर गोईंग तो दिसकस MCQs on chapter gravitation, तो स्टार्ट करते हैं with the very first question, जो ये रहा आपकी स्क्रीन पर, पहला सवाल, हो सकता है ये सवाल आपको आता हो, हो सकता है ये सवाल आपको extra stroke वाले lecture में भी मिल जाए, सो स्टार्ट करते हैं, क्या है, two identical solid copper spheres of radius R placed in contact with each other, the gravitational attraction between them is proportional, तो हमारे पास में ये सवाल है, देखो ये और ये, ये copper के दो क्या है, sphere है, इसकी radius है capital R और इसकी भी radius है capital R, तो आप से क्या पूछा गया, gravitational force of attraction, तो gravitational force of attraction आएगा, G M1 M2 upon R square, तो आपको लग सकता है कि F is directly proportional to R to the power minus 2Y, लेकिन ये गलत है, क्यों गलत है, what is the reason, तो यहाँ पर scenario ये है यहाँ पर mass नहीं दिये गए है, copper के sphere के बारे में बोला गया है, तो copper का sphere इसको radius के terms में लाना है, हमेशा सवालों में इस बात का ध्यान रखना है आपको, क कौन सी physical quantity दे रखी है, सिर्फ और सिर्फ वही physical quantity इसमें दिखनी चाहिए, तो अब यहाँ पर mass के बारे में कुछ भी नहीं बोला गया है, तो हम mass को कैसे relate करेंगे, तो हम जानते है, density बराबर होता है, mass upon volume, मतलब mass upon 4 by 3 pi r cube, तो यहाँ से हम कह सकते है, mass को लिखा जा सकता है 4 by 3 pi r cube, यह इसका mass हो जाएगा, अब कई लोग कहेंगे सर, density भी तो कहाँ दे रखी है, लेकिन यहाँ पर ध्यान से देजिए, solid copper sphere लिखा है, तो copper है मतलब density इसकी fix हो गई, copper है मतलब density, fix हो गई, यह सौरनो, तो इस basis पर यहीं मैं देखता हूँ, तो भीया, F बराबर आए गा, G, M1, मतलब 4 by 3 pi rho r cube, इंटू, दूसरे की भी radius सेम है, 4 by 3 pi r, rho r cube, अपन, दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 2r है, तो 2r का square, तो यहाँ से जब मैं solve करूंगा, तो मुझे सिर्प और सिर, proportionality से मतलब है, तो answer will be r to the power 4, यह यहाँ पर answer आएगा, option number C, answer आएगा, option number C, जहाँ से देखना, proportional लिखा है, तो r की power 4 आएगा, क्यों r की power 6 है, नीचे r की power 2 है, यहाँ पर solve करेंगे, r की power minus 2, sorry, r की power 6 और नीचे r की power 2 solve करके, r की power 4 आएगा, that's the answer of this question, हमेशा important चीज मैंने क्या बोली है, कि कौन सी physical quantities दे रखी है, answer सिर्प और सिर्प उसी के terms में होना चीए, उन्ही terms को यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर mass को नहीं लिखना है, यहाँ पर मैं एक बार फिर से r लिख देता हूं, छोटा r, जहाँ पर छोटा r बराबर अगर आएगा 2r, ठीक है, clear, चलो, आगे बढ़ जाते हैं, हम अगले सवाल की दरब, 2 spheres of mass, small m and capital M are situated in air, and a gravitational force between them is capital F, तो भीया देगो, यहाँ पर एक small m mass है, यहाँ पर एक capital M mass है, इनको air में रखा हुआ है, और इनके बीच की दूरी नहीं दी गई है, लेकिन मैं मान लेता हूं कि r है, यह मैंने माना है, assume किया है, तो इनके बीच का जो gravitational force है, वो आएगा, g small m capital M upon r square, आगे पढ़ते हैं सवाल को, the space around the mass is now filled with a liquid of specific gravity 3, specific gravity 3 वाले liquid से यहाँ पर इस space को भर दिया गया है, so gravitational force now, कितना होगा, तो एक बात बताओ, यह specific gravity को यहाँ पर भरने से कोई फरक पड़ेगा, तो आपको पता होना चीए, gravitational force is independent of medium, independent of medium, मतलब आप कहीं पर भी ले जाके इनको रख दो, हमारा medium पर dependency नहीं रहेगी, medium पर dependency नहीं रहेगी, so answer is option number A, F, answer is option number A, F, ठीक है, चलो, आगे बढ़ जाओ, अगले सवाल पर, two particles of equal mass go round a circle of radius capital R, under the action of their mutual gravitational attraction, the speed of each particle, इस सवाल को ध्यान से देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर option जो है, वो काफी confusing आपको लग सकते हैं, ठीक है, सवाल देखो, क्या हो रहा है, दो particle है, एक का mass मैं मान लेता हूँ, एक है, दूसरे का भी mass कितना आएगा, M है, अब यह दोनों क्या कर रहे हैं, इनके, देखो, the two particles of equal mass go round a circle of radius capital R, तो यह एक radius capital R के circle में घूम रहे हैं, तो भाईया, मैंने माना देखो, यहाँ पर center मान लेता हूँ, circle का, और यह वाली दूरी capital R आ जाएगी, यह वाली दूरी भी capital R आ जाएगी, और यह एक circular path पर ऐसे, ऐसे circular path पर घूमते हुए मुझे नजर आएंगे, ठीक है, अब यहाँ पर क्या बोला गया है, mutual gravitational attraction के कारण घूम रहे हैं, तो speed क्या होगी हर एक particle की, तो भाईया, एक बात बताओ, जैसे मैं इस वाले particle पर बात करूँ, तो यहाँ पर इस पर लग रहा होगा, gravitational force of attraction जो इसने provide किया है, और चुकि यह circle में घूम रहा है, तो हम जानते हैं, इस पर क्या बात करेंगे, centrifugal force की बात करेंगे, या फिर आप centrifugal force से करो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं हमेशा आपको centrifugal force से बताता हूँ, तो यह CF हो जाएगा, तो gravitational force of attraction आएगा, G, capital M, capital M upon distance है, इन दोनों के बीच की, 2R का whole square, centrifugal force जब लिखते हैं, तो centrifugal लिखो, या centripetal लिखो, तो क्या लिखते हो, MV square upon R, यहाँ पर R का मतलब radius होती है, तो इस चीज को बस यहाँ पर ध्यान लगना, तो यह आएगा, MV square upon capital R, now solve it, solve करेंगे, तो क्या होगा, 1M से 1M cancel, 1R से 1R cancel, तो देखो, V square बराबर आएगा, G capital M upon 4R, yes or no, क्यों 1R से 1R कट गया, 2 का square 4 आएगा, यह यहाँ पर answer आ रहा है, तो अब मुझे बताओ, इसका क्या लेना है, root लेना है, तो V बराबर जो आपको मिलेगा, वो मिलेगा, under the root of GM upon 4R, ऐसा कोई option है क्या यहाँ पर, नहीं है, चलो, 4 को बाहर निकालेंगे, तो यह आएगा, 1 by 2, under the root of GM upon R, ऐसा कोई option है क्या यहाँ पर, तो देखो, option number C दिख रहा है, clearly, concept circular motion वाला ही है, बस यहाँ पर, gravitational force का यह concept, additional यहाँ पर add-on किया गया है, gravitational force को बराबर कर देना है, ऐसे यह सवाल, electrostatic में बन सकता है, जहाँ पर charges होंगे, एक positive और एक negative, उस समय आप क्या कर रहे होंगे, यहाँ पर electrostatic force of attraction लिक रहे होंगे, यहाँ पर mv square upon R लिक रहे होंगे, यहाँ पर speed पूचिए है और v लिक रहे होंगे, हो सकता है, वो angular velocity के लिए पूचिए, तो m omega square R लिक देना है, चीजें बिलकुल आसान है, बस आप उन्हें अपने मन से complicated ना बनाएं, बस इतना ही है, सवाल देखें, क्या बोल रहा है, वो करते चले जाओ, भई यह circle में particle कब गुमता है, जब आप उस पे centripetal force की बात करते हो, तो centripetal force कौन प्रोवाइड करेगा, gravitational force प्रोवाइड करेगा, मैं centrifugal force से करता हूँ, भई यह बाहर की direction में centrifugal होगा, yes circle में गुम रहा है तो, yes, कैसे भी कर लो, but magnitude centripetal और centrifugal का क्या रहेगा, same रहेगा, yes or no, यही कहानी होती है, यही concept होता है, इसी के basis पर यह सवाल यहाँ पर, solve हो रहा है, चलो, अगला सवाल यहाँ पर देखो, question number है 4, two point masses हैं, A and B, having masses in the ratio 4 raise to 3, A का mass, मैंने माना देखो, mass of A को मैं मान लेता हूँ 4M, और mass of B को मैं मान लेता हूँ 3M, क्यों ऐसा, क्योंकि उसने बोला है, A और B के mass 4 raise to 3 के ratio में है, तो यह मेरे को ज़्यादा आसान लगता है, और आपको भी यही आसान लगेगा, इसी से आप करें तो ज़्यादा बेटर है, separated by a distance of 1 meter, दोनों के बीच की दूरी दे रखी है 1 meter, तो मैं यह कह सकता हूँ कि, यहाँ पर M A रख दिया मैंने, यहाँ पर M B रख दिया मैंने, और दोनों के बीच की दूरी, आर बराबर 1 meter यहाँ पर उन्होंने दे रखी है, फिर क्या बोला है, वेन अनादर पॉइंट मास C, जिसका मास कैपिटल M है, उसको is placed in between A and B, तब फोर्स बिट्वीन A and C is one third of the force between B and C, यहाँ पर क्या किया गया है, इसके बीचों भी C point बना दिया, यहाँ पर एक point मास रख दिया M, और अब वो कह रहा है, कि भहिया देखो, फोर्स बिट्वीन A and C, तो फोर्स बिट्वीन A and C, इस one third of force between B and C, यह उसकी कहानी है, तो भहिया, देन दिस्टेंस ओफ C from A, तो C की A से डिस्टेंस, तो मैं मान लेता हूँ, यह X दूरी है, तो यह वाली दूरी कितनी आएगी, one minus का X, ठीक है, पूरा डेटा हो गया, जो सवाल बोल रहा है, वो मैं करते जा रहा हूँ, चलो अब देखते हैं, क्या यह सवाल इस से solve होगा, ओके, तो A और C के बीच का फोर्स कितना आएगा, तो यह आएगा G, मास ओफ A, मास ओफ C क्या है, क्यापीटल M, अपॉन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, X स्क्वेर, बराबर, one by three as it इच चलेगा, G आएगा, मास ओफ B आएगा, into capital M, क्योंकि B और C के बीच में चाहिए, अपॉन दोनों के बीच की दूरी, one minus X का whole square, सवाल में क्या पूछा है, X ही तो पूछा है, तो यह X तो हम निकाल सकते हैं यहां से, देखो M से M cancel, G से G cancel, now, M A की जगे क्या रख दो, मास ओफ A, मैंने 4M माना है, upon X square, बराबर, 1 by 3, मास ओफ B मैंने 3M माना है, तो 3M रख दिया, upon 1 minus X का whole square, देखो एक-एक step वैसी चल रहा है, जैसा होना चाहिए, अब बताओ कुछ कटने लायक, 3 से 3 कटेगा, M से M कटेगा, तो क्या बच रहा है, उसको लिख दो बिटा यहाँ पर, आपके पास में बच रहा है, 4 by X square, बराबर, 1 upon 1 minus X दा whole square, एक काम करें, square root ले लो, SQRT square root, क्या बनेगा बताओ, 2 by X, बराबर, 1 upon 1 minus का X, cross multiply करता हूं, तो यह आएगा, 2 minus का 2X, बराबर का X, तो यहाँ से इधर ले जाएंगे, तो 3X बराबर आएगा 2, तो X बराबर आएगा 3 by 2 meter, यह मेरे पास में यहाँ पर answer, आ रहा है, यस, तो चलो, X बराबर जब मैं, 3 by 2 लिख रहा हूं, यह 3 by 2 जादा नहीं होगे, तो उल्टा कर दिया कुछ, अरे, सौरी, 2 by 3 आएगा, अरे, 2 by 3 आएगा, वैसे भी वो एक मीटर से बड़ा चला गया, गलती वैसे भी समझ में आ रही है, तो option number A is the correct answer for this question, देखो एक बात ध्यान रगना, extra stroke MCQ लिक्चर बड़ा होगा, जाएर सी बात है, जादा से जादा questions करवाना मैं चाहता हूँ, इसलिए इतनी सारी चीज़ें आपको करवा रहा हूँ, अगला question देखो, क्या दिया गया है, R is the radius of the earth, and G is the acceleration due to gravity on the earth's surface, the mean density of the edges, mean density पूछिए, तो एक बात बताओ, gravitational acceleration का formula होता है, G बराबर GM upon R square, तो यहां से देखो, आपको तो density पूछिए मतलब rho, अब देखो radius सवाल में दे रखी है, mass नहीं दे रखा है, मतलब mass को आपको change करना है, तो mass को क्या लिख सकते हैं, density बराबर mass upon volume, तो mass को लिखा जा सकता है, density into volume, yes or no, सवाल सही चल रहा है, आगे आजाओ, G बराबर का G upon R square, यह rho as it is, यह आएगा 4 by 3 pi R cube, अब मैं चाहता तो मैं directly भी लिख सकता था, इस formula को, लेकिन मैं आपको, इस point of view से करवा रहा हूं, कि चीजों को आप सीखते हुए चलें, तो यहाँ पर आएगा G बराबर, सवाल में क्या पूछा गया है, देंसिटी, तो भाईया देंसिटी बराबर आएगा, 3 G upon 4 pi G R, यह हमारे पास में density का answer आ रहा है, क्या कोई ऐसा option दिया गया है, जड़ा देखते हैं, देखो पहले में 3 G नहीं है, 3 pi R नहीं है, 3 G upon 4 pi R G, option number C is the correct answer for this question, खतम सवाल, बड़े ही प्यार से आराम से हमने सवाल को complete किया, आगे आ जाओ, if the radius of the earth were to shrink by 1%, its mass remaining the same, the acceleration due to gravity on earth's surface would, सवाल को ध्यान से देखो, क्या कह रहा है, कि यदि धर्ती की radius को 1% से shrink कर दिया जाए, मतलब कम कर दिया जाए, और mass जो है, वो समान बना रहे, तो acceleration due to gravity क्या change होगा, तो हम जानते हैं, G बराबर आएगा, G capital M upon R square, अब इस formula के अनुसार देखो, सबसे पहली बात, ये जो radius में change किया गया, मतलब units and measurements से related भी सवाल है ये, है या नहीं है, अब यहाँ पर जो change किया गया है radius में, वो छोटा है या बड़ा है, तो change clearly रिख रहा है, छोटा है, mass सेम है, तो भीया, G proportional to 1 by R square का concept चलेगा, तो delta G by G into 100, will be equals to 2 times delta R by R into 100, so answer will be 2 into 1%, मतलब 2% का change होगा, ये जो मैंने answer निकाला है, वो change के लिए निकाला है, दूसरी बात यहाँ पर समझते हैं, देखो R के बढ़ने से G क्या होगा, कम होगा, और R के घटने से G क्या होगा, बढ़ेगा, ये कैसे पता लग रहा है मुझे, तो इस formula में देखो, R denominator में है, तो R घटेगा, तो overall value बढ़ेगी, और R बढ़ेगा, तो overall value घटेगी, भाई देखो R की जगे 10 रखो, तो 10 रखोगे तो ये 1 by 100 आया, लेकिन R की जगे दिवने 20 रख दिया, तो 1 by 400 आगे की नहीं आगे, तो R बढ़ने पर, 1 by 400 छोटी value को denote करेगा, तो यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, shrink, shrink by 1% मतलब radius decrease हो रही है, तो G यहाँ पर बढ़ेगा, कितने से 2% से, तो increases by 2%, इस सवाल में बहुत से बच्चों को doubt होता है, कि सर ये decrease ही क्यों नहीं लगाया, clear है, क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि R घटने पर G बढ़ेगा, R decrease होने पर G increase होगा, ये कहानी है, simple, units and measurement के basis पर ये सवाल है, मैं उम्मीद करता हूँ, इसको आप आराम से कर सकते हैं, यहाँ पर mass remaining same यदी नहीं दिया होता, तो क्या होता, तो उस समय आप इसे density के formula से कर रहे होते, G और R, अब सवाल में समझ ये, if mass were not mentioned, mass were not mentioned, यदी mass के बारे में कुछ भी नहीं बोला होता, mass नहीं दिया होता, mass नहीं दिया होता, mass नहीं दिया होता, या मैं बोलू, या मैं बोलू, only radius दी होती, सिर्फ और सिर्फ radius दी हुई होती, तो उस case में, हम इस वाले formula के basis पर चलते, तो G proportional to R आता, तो इस case में, delta G upon G into 100, बराबर delta R upon R into 100, तो यहाँ पर 1% answer आता, और चूकि R घटेगा, तो भहिया जी GV घटेगा, तो इस case में 1% decrease, मतलब option कोई ही नहीं इसमें, लेकिन आपको मैं बता रहा हूँ, कि भहिया ऐसा भी सवाल हो सकता है, तो कौन सा formula select करना है, यह बड़ा important task होता है, इस chapter में, इससे भी कर रहा हूँ, इससे answer यह आ रहा है, इससे कर रहा हूँ, यह answer यह आ रहा है, तो कौन सा लगाना है, तो सवाल कह रहा है कि mass same है, तो mass वाला formula लेना है, mass नहीं दिया होता इस सवाल में, सवाल में सिर्फ इतना लिखा होता, if the radius of the earth were to shrink by 1%, और इसके आगे यह सब नहीं लिखा होता, इसके आगे बस इतना काट दो, तो answer change हो जाएगा, यह मैं यहाँ पर आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, साथ ही साथ में, ठीक है, चलो, आगे आजाओ, सवाल देखो, two planets have the same average density, density क्या है, same है, लेकिन उनकी radii जो है, वो R1 और R2 है, तो acceleration on the gravity, acceleration due to gravity, on these planets, G1 और G2 हो तो कौन सा relation आएगा, सवाल में density दे रखी है और radii दे रखी है, तो G बराबर आएगा, 4 by 3 pi rho capital G और R, अब देखो, क्या-क्या constant है, उनको हटा दो तो यह पूरा data constant है, same density है ना, तो G proportional to R आएगा, मतलब G1 by G2 वराबर क्या आएगा, R1 by R2 यहाँ पर आएगा, तो G1 by G2 वराबर R1 by R2, option number A में यहाँ पर आपको दिया गया है, मैं उम्मीद करता हूँ, कि यह वाला सवाल आपको यहाँ पर समझ में आया होगा, इसी से मिलता जुलता एक सवाल मैं recall कर पा रहा हूँ, शायद 2021 में या 2020 में कहीं पूछा था, एक चेक कर लेता हूँ, इसी से मिलता जुलता था, मनले एक्जैक्ली यह तो नहीं था, कैपलर में नहीं, अरे इसमें नहीं दिख रहा है कर रही है, शायद इसमें नहीं दिया गया है, ओके लेकिन मुझे ऐसा कुछ recall सा हो रहा था, चलो ठीक है कोई बात नहीं, क्लियर है, अर्थ के बराबर है, रेडियस ओफ अर्थ इस आर, अर्थ की रेडियस जो है, वो है कैपिटल आर, तो रेडियस ओफ प्लैनेट आपको बतानी है, यह सवाल है, तो अभी एक बात बताओ, यह सेम दिया है, तो मुझे बताओ, इसको मैं क्या लिखूंगा, 4 by 3 pi, row of planet, g और r of planet, बराबर, इसको लिखा जाएगा, 4 by 3 pi, row of earth, g और रेडियस ओफ अर्थ, सही है गया, कैंसल कर दो, जो समान चीजे हैं, 4 by 3 pi, 4 by 3 pi, g से g, कैंसल, यहां पर ध्यान से देखें, अभी, row of planet दे रखा है, 2 times row of earth, into radius of planet, बराबर, density of earth को, row of e, और radius of earth को, r, सवाल सौल करेंगे, देखो, row e, row e, cancel, तो, rp बराबर आएगा, r e by 2, क्या यह सवाल कर पा रहे है, rp बराबर, r e by 2, सो, यहां पर, r by 2, option number d, मैं, देखो, यह r by 4 और r by 2 था, क्योंकि यह, denominator का sign, क्या होता है न, ppt से बनके, जब यह आता है, तो, कई बार ऐसे सवालों में, sign गडबर, हो जाते हैं, ठीक है, तो आप word देखोगे, तो word में, आपको r by 2 ही मिलेगा, word बोल रहो, माइन, sea level, and at the top of mountain, are w1, w2, and w3 respectively, तो देखो, कोल माइन के अंदर, w1 है, sea level पर, w3 है, w2 है, और, top of the mountain, पर w3 है, तो आपको बताना है, इसमें से, कौन सा relation सही है, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यह मैं बना लेता हूँ, अर्थ की surface, surface, नीचे आएगी, mine, और, उपर जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर, weight कहाँ पर, किसको बोला है, mine वाले को, w1, इस वाले को, w2, और इस वाले को, w3 बोला है, अब एक सबसे, पहली और important बात, जो है, वो यह है, कि देखो, जो surface होती है, उस पर, जो g की value होती है, वो सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि उपर जाओगे, और नीचे जाओगे, दोनों ही cases में, g क्या होगा, decrease होगा, g क्या होगा, decrease होगा, yes, or no, क्या इस बात से, सभी लोग, यहाँ पर सहमत है, या नहीं है, तो मैं उमीद करता हूँ, कि सहमत ही होंगे, यहाँ पर options में, शायद गड़बडी है, क्या, W2 सबसे बड़ा आना चाहिए, अच्छा, एक मातर option में दिया है, फिर तो मुझे solve भी नहीं करना पड़ेगा, मुझे solve भी नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि W2 सबसे बड़ा होगा, यह concept से मैंने बताया, बाकी यहाँ पर एक भी option ऐसा नहीं दिया है, आप मैंसे बहुत से student कहते हैं, सर options दिया करो, तो options से हमें help होती है, इसे लिए record किये थे, लेकिन अब वो as an extra stroke आपको मिल रहे हैं, क्योंकि कहीं न कहीं students की demand दी कि, हमें तो MC क्यों चाहिए, लो भाईया देखो इस सवाल को solve भी नहीं करना, W2 सबसे बढ़ा हैगा, खतम सवाल, आगे बढ़ जाए हम लोग, दूसरा जो है, इसमें point ये था, actually कि W1 और W3 में कैसे पता लगेगा, तो भाईया देखो GD जो होता है, वो क्या होता है G, 1-D by R, और G at H height होता है G, 1-2H upon R, ठीक है, तो अब देखो, यदि D आप 1 km की गहराई पे जाओगे, तो यहाँ पर क्या होगा, G की value यहाँ जितनी कम होरी, उससे ज़्यादा यहाँ पर कम होगी, इसलिए W3 सबसे छोटा होगा, ठीक है, समान गहराई पर और समान उचाई पर रहने पर, D बराबर 2H का relation चलता है, D बराबर 2H का relation चलता है, बराबर, मतलब यदि G की value को 1% डाउन करने के लिए, मान के चलो कुछ एक 6% से डाउन करने के लिए, आप नीचे 1 km गए हो, तो उपर आपको 2 km हाइट पे जाना पड़ेगा, कब जब आपकी depth 1 km आप रखते हो, यह concept है, इसके basis पर यहाँ पर आंसर इसका आ जाएगा, the radius of the earth is 6400 km, G बराबर इतना दिया गया है, in order that a body of 5 kg weights 0 at the equator, the angular speed of the earth is कितनी आएगी, वैसे इसका result याद होगा, लेकिन नहीं है उनके लिए मैं बता दूँ, देखो भाईया, weight at equator क्या करना है 0, तो weight at equator कैसे 0 करोगे, mass into gravitational acceleration at equator शुड़ भी 0, भाईया, weight का मतलब यही, mass को तो अटा दो, G at equator शुड़ भी 0, लेकिन जब यह equator, विकेटर वाली बात आती है, तो हम क्या कहते हैं कि भाईया, G dash बराबर आना चाहिए, G minus omega square r cos square lambda, यह formula आप सब लोग जानते हैं, अब equator पे यह दि आप खड़े हो, at equator, तो equator पे आपका जो lambda है, वो 0 हो जाएगा, तो lambda 0 हो जाएगा, तो cos lambda बराबर क्या आएगा, 1, cos lambda कितना आएगा, 1, क्योंकि cos lambda बराबर क्या लिखोगे, cos 0 बराबर 1, तो यहाँ से देखो, g dash को तो 0 करना है, तो भीया, 0 बराबर आएगा, g minus का omega square r, तो omega बराबर आएगा, under the root of g by r, आएगा यह नहीं आएगा, बहुत जगे पे यह आपने देखा होगा, तो omega बराबर आएगा, under the root of g by r, अब problem यह है कि, यह तो हमको रटा रटा या याद होता है, इसकी value मैंने याद करने को बोली है, जिनको याद होगी, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं है, वो निकाल सकते हैं, कितना आता है, 1 by 800 आता है, कैसे आएगा भीया, omega बराबर g की जगे, मानो 10, radius है 6400 किलो मीटर, तो 1, 2, 3, 0 यहाँ बढ़ जाएंगी, अब देखो 1, 0 से तो 1, 0 कट गई, इन 2, 0 से, इन 2, 0 से, और इन 2, 0 से, तो omega बराबर कितना आएगा, 1 by 800, ठीक है, simple है, बहुत ज़्यादा difficult नहीं है, आराम से इसको किया जा सकता है, ठीक है, अरे बोलो कर लोगे ना, 10 सवाल हमारे यहाँ पर complete हुए, 3 मिनिट का एवरेज चल रहा होगा, मेरे इसाब से, ठेना, चलो, आगे बढ़ जाता हूँ, मैं अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल यहाँ पर आ रहा है, question number 11 है यह, a planet moving along an elliptical orbit, is closest to the sun at a distance r1, and farthest away at a distance r2, if v1 and v2 are the linear velocities at these points, respectively, then the ratio v1 by v2, लो भाहिया, यह आपने बना दिया, elliptical path, यह यहाँ पर इसका यह हो गया, क्या बोलते हैं, semi major axis और semi minor axis, मैं मान लेता हूँ, यह है sun, और वो क्या बोला है, a planet moving along an elliptical orbit, is closest to the sun at distance r1, मतलब यह वाली distance r1 हो गई, closest वाली, यह वाली हो गई r2, है ना, longest, farthest वाली, अब सवाल के अनुसार, यहाँ पर speed है v1, और यहाँ speed है βेटा जी v2, तो रेशो पूछा है, कैसे करेंगे, तो भाईया यहाँ पर, orbital motion के लिए, angular momentum क्या रहेगा, conserve रहेगा about the sun, तो आप लिखेंगे, m1 v1 r1, बराबर m2 v2 r2, लेकिन भाईया जी एक बात बताओ, planet तो सेम रहेगा, तो mass तो सेम, तो v1 by v2 कितना आएगा, r2 by r1 आएगा, और यह कहां दे रखा है, r2 by r1, option number c में दे रखा है, बड़ा ही प्यारा सा सवाल है, इस पर हो सकता है, कि examiner data डाल के सवाल पूछ ले, मतलब कैसे, कि वह यह sun कहीं तो भी है, उसकी closure distance पे इतना यह है, तो v1 r1 बराबर v2 r2, किसी भी position के लिए सब जगे चलेगा यह, ऐसा नहीं कि सिर्फ यहीं पे लगाएंगे, हाँ हम सीखते यहीं के लिए है, वो एक अलग बात है, distance r1 पे यही speed दे रखी है, distance r2 पे पूछी है, तो यही formula लगाना है, m1 v1 r1, मतलब angular momentum conservation है, external torque 0 है, system of particles and rotational motion में, यह concept आपका सीखा हुआ concept है, उसी के basis पर यह सवाल था, if the distance between the earth and the sun becomes, half of its present value, then the number of days in a year would have been, यह सवाल, यह बड़ा ही प्यारा सा सवाल है, कौन से concept पे चल रहा है बताओ, distance का relation है, किसके साथ में, number of days in a year, मतलब time के साथ में, तो क्या होता है, relation t square is directly proportional to r cube, यह सौर नू, अब कहानी के अनुसार क्या हो रहा है, देखो t proportional to ले लो, r की power 3 by 2, ठीक है, अच्छा, तो अब देखो पहले मैं मान लेता हूँ, एक साल मैं मान क्या लेता हूँ, पता है 365 दिन होते हैं, तो भईया 365 अपन नए दिन पूछे गए है, पहले distance है r, नई distance है r by 2, the whole power 3 by 2, काटा पीटी करो, r ने मारा r को दो उपर चला जाएगा, 365 बटे t बराबर, 2 की power 3 by 2, देखो इसको करने के लिए क्या करूँ मैं, 2 की power 3 ले लो पहले, कितना आएगा 8, तो 365 बटे t बराबर 8 का root मतलब, कितना, 2 root 2, तो भईया t बराबर आएगा, 365 divided by 2 root 2, clear, अब देखो इसको करने का तरीका सोचो, क्या कर सकता हूँ मैं, 2 root 2 का मतलब 2 into root 2, 2 root 2 का क्या मतलब आएगा भईया, 2 into 1.4, तो 2 into root 2 मतलब आएगा, 1.4 into 2 करो तो 2.8 आएगा लगबग, बराबर है, ओके, तो अब एक बात बताओ, अब मैं काम करता हूँ, 365 divided by 2.8 करता हूँ, तो क्या करूँगा, 0 बढ़ेगा, 28 एकम 28, कितना बज़ गया वेटा, 85, 5, तो कितना आएगा, 53,9, 3 बार यदि मैं करता हूँ, तो कितना आएगा, 84, यस, तो यह आएगा, 3, एक बज़ गया, 0 बज़ गया, तो 130, 0.3, यहाँ पर कोई मिलता जुलता आंसर दिख रहा है, क्या, 139 दिख रहा है, मुझे 139 मिला है, 139 अप्शन में दिया है, मतलब वही आंसर है, क्यूं, मैंने वही देखो, मैंने इसको पूरा तोड़ी सॉल किया, मैं तो roughly सॉल करके चल रहा हूँ, तो यह यहाँ पर इस सवाल का आंसर आएगा, 129, क्या आएगा, 129 डेज वाला यहाँ पर यह आंसर है, ठीक है, the radius of the earth r and acceleration due to gravity at its surface is g, if a body of mass m is sent to a height of r by 4, height छोटी है बड़ी, बड़ी, from the earth surface, the potential energy increases by, change in potential energy का formula होता है, mgh upon 1 plus का h upon r, जब आपका h r की तुल ना में छोटा होता है, तो आंसर mgh आता है directly, याद है ना, चलो, put करते हैं, h की जगे कितना r by 4, तो यह आएगा, mg r by 4, whole divided by 1 plus, r by 4 upon r, r ने मारा r को, बताओ क्या आंसर आएगा, देखते हैं जड़ा, तो यहाँ पर हम करते हैं, r से r cancel, 1 by 4, तो देखो यह आएगा, mg r by 4, whole divided by 4 और एक 5, 5 बटे 4, बताओ काटा पीटी करोगे, तो क्या बचेगा, 4 से 4 cancel, answer is mgr by 5, एक्जामनर का, इसमें सबसे favorite, जो सवाल होता है, वो होता है, h की जगे r लेना, h की जगे r लेना, मतलब वो सवाल पूछा जा चुका है, कि भई यह यह थी h, h, प्रत्वी की radius के बराबर, height पर हों, तो potential energy में, कितना change आएगा, तो h की जगे r लिखना है, बस mgr by 2, mgr by 2, उसका result आता है, ठीक है, कर लोगे न, अच्छा, उसमें घुमाता क्या है, center से height दे देता है, कि भई यह center से 2 height पर हो, center से 2 r height नहीं, center से 2 r distance पर हो, तो b h बराबर r है, ठीक है, कर लोगे, otherwise इसका तरीका, यह simple सा है ही है, otherwise इसको ऐसे भी कर सकते हो, u initial बराबर आएगा, minus का g m1 m2, upon r12, तो u initial आएगा, minus का g capital m, small m upon, radius मतलब r पर हो, फिर u final आएगा, minus का g capital m, small m upon r plus का r by 4, change पूछा है, तो भई यह delta u बराबर आएगा, u final minus का u initial, इसको solve कर लो, answer आजाएगा, लेकिन मेरा मानना यह है, कि आप directly इस formula को याद रखो, clearly सवाल जल्दी होना है, यहाँ पे समय वेश्ट नहीं करना है, time वेश्ट करने के लिए नहीं है, हम लोग यहाँ पे, concert building नहीं करनी है, सवाल फटा-फट से solve करना है, ठीक है, concert building के लिए पूरे साल वर समय था, exam में आएगा, तो इससे करना है, 1 MGH upon 1 plus, H by R, उम्मीद करता हूँ, यहाँ पर यह समझ में आया होगा, अगला सवाल देखो, in the previous problem, the minimum speed with which the body must be thrown, from the surface of the earth, so as to reach a height of R by 4, previous problem मतलब पता है कौन सा, यही वाला problem है, ठीक है, तो इसलिए इसको ध्यान लगना, previous problem ही मैंने रखके छोड़ा है, यहाँ पर, ताकि एकी सवाल से दो सवाल यहाँ पर हो सके, कैसे करना है बताओ, previous problem वही है, कुछ नहीं है, जैसे यहाँ पर हो, आप अर्थ की surface पर हो, जाइर सी बात है, यह M मास का particle है, अब आपको इसको कहाँ फेकना है, यहाँ से R बाई 4 पर फेकना है, यहाँ पर speed पूछी गई है, यहाँ पूछी गई है, कितने से फेके की यहाँ तक ही पहुँचे, यहाँ पर speed 0 है, कैसे का रहे हैं, energy conservation का बड़ा ही प्यारा सा सवाल, वैसे मैंने आपको इसके लिए बोला है, कि formula याद कर लेना, लेकिन हो जाए तो ठीक है, नहीं हो तो इससे करेंगे, कैसे करेंगे, energy conservation, कैसे यहाँ की kinetic plus potential, यहाँ की kinetic plus potential, बराबर energy conservation है, आ जाओ, तो मैं बोलता हूँ यह है, A point यह है, B point, kinetic at A, potential at A, बराबर kinetic at B, plus potential at B, kinetic at A कितनी आएगी, half M V square, potential at A आएगी, minus का G capital M, small M upon R, kinetic at B zero हो जाएगी, और potential at B आएगी, minus का G capital M, small M upon, कितना आएगा, R plus H, चलो ठीक है, इसको और भी बड़े ही, आसानी से किया जा सकता है, पता है कैसे, देखो, कही ना कही, ये तो G zero है, तो ये क्या बन रही है, kinetic energy at A बराबर, potential energy at B, minus potential energy at A, मतलब जितना potential energy में, change हो रहा है, वो किसके बराबर होगा, kinetic energy के बराबर होगा, अरे तो ये तो निकाला हुआ है, कितना है ये, ये है M, G, R by 5, और यहां से आजाएगा, half M, V square, M ने मारा M को, V दर चला जाएगा, तो ये आएगा, under the root of 2 G R by 5, खतम सवाल, सर इसको करके दिखाओ, भहिया देखो, ये वही answer आएगा, कर बैसी ने, answer वही आएगा, सर आपको कैसे पतलगा, अरे भाई, जाएगा, इसी बात है, कैसे पतलगा, रुको, half M, V square, minus G, capital M, small M upon, R, बराबर, minus G, capital M, small M upon, R, plus का R, by 4, solve करो इसको, कितना आएगा, half M, V square, बराबर, G, capital M, small M upon, R, minus, इसको करेंगे, तो या आएगा, 4 G, capital M, small M upon, 5 R, सही है, चलो, यहां से solve करो, half M, V square, बराबर, G, M, upon R, common आजाएगा, और यहां क्या बचेगा, 1 minus का, 4 बटे 5, या, सौर नू, चलो, इसको solve कर लेते हैं, half M, V square, बराबर, आएगा, अरे बोलो, तो क्या हो जाएगा, V square, बराबर आएगा, 2 G, capital M, upon, 5 R, तो V, बराबर आएगा, under the root of, 2 G, M, upon, 5 R, अब एक काम करो, क्या, G, बराबर, आपको पता होना चाहिए, G, M, upon, R square होता है, तो G, M की जगे, G, R square, लिख दो यहाँ पर, V बराबर आएगा, 2 G, R square, upon, 5 R, तो कितना आएगा, 2 G, R upon, यही तो लिखाया है मैंने, answer बदलते नहीं हैं, भाई, किसी भी method से करो, answer will always remain same, answers will always remain same, method चाहे कोई भी हो, clear है, energy conservation का, प्यारा सा सवाल, expect करेंगे, कि इस बार इस से related कोई सवाल, वो exam में जरूर, डालना चाहिए, let it be, अब देखते हैं, सवाल देखो, यहाँ पर आ रहा है, in a satellite, if time of revolution is T, kinetic energy is proportional to, यह क्या दे रहा है, सवाल में पूछ रहा है, kinetic energy कैसे proportional, तो भगया, kinetic तो हम तो जानते है, half mv square, यहाँ तो कोई relation ही नहीं मिल रहा, अब क्या करें, ओहो, kinetic energy वराबर half m, v को मैं क्या लिख सकता हूँ, circular motion के concept से, omega r, तो भगया, इसको omega r का square, सो kinetic energy आएगी, half m r square, omega square, चलो, omega क्या लिख सकते हैं, time period के लिए, 2 pi upon capital T जानते हैं, तो square कर दो, तो kinetic energy वराबर आएगी, half m r square, 2 pi upon T का, whole square, तो kinetic energy क्या आ रही है, kinetic energy आ रही है, proportional to 1 by T square, यहास, है क्या कोई option, option number B में दिख रहा है, तो मैं काहे attention लूँ, कई बार single statement line के सवाल होते है, लेकिन उसमें, अब जो जनरली अभी यह, वैसे ही यह सवाल हमने पूरे साल बर नहीं किया है, ऐसा, लेकिन ऐसा भी नहीं था कि, नया आएधी पहली बार आपको एधी एग्जाम में दिख भी जाता, तो आप ना कर पाते, ऐसा था क्या, अब काइनेडिक एनजी पढ़ाई है, सर्कुलर मोशन में वी बराबर उमेगार के कॉंसेट सिखाए गए हैं, सर्कुलर मोशन होती है, जनरली हम जानते हैं, स्टेलाइट के लिए, अरे बो जानते ही नहीं जानते, बस पुट करना, सॉल ही तो करना था, किलोमीटर पर सेकेंड, सवाल कहां जा रहा है, एसकेप वैलोसिटी, तो फॉर्मला पहले याद आजा चीए, एसकेप वैलोसिटी अर्थ की सर्फेस पर होती है, 2GM अपॉन आर, जिसे हम लोग सॉल करके क्या लिखते हैं, अब देखते हैं, पूछ रहा है, 11 किलोमीटर पर सेकेंड, ये तो हम जानते हैं, फिर पूछ रहा है था, एसकेप वैलोसिटी फ्रॉम प्लैनेट, हैविंग दट्वाइस दा रेडियस, रेडियस डबल होनी चाहिए, और सेम मीन डेंसिटी, सवाल में रेडियस होनी चाहिए, और मास नहीं होना चाहिए, डेंसिटी होनी चाहिए, इसे मैं क्या लिख लूँ, 2G upon R, मास की जगे क्या आएगा, डेंसिटी वराबर मास अपॉन वॉल्यूम, याद है, या आएगा, रो इंटू 4 by 3 πाई R, कूप, यस और नो, सवाल देखो, इससे क्यों नहीं कर रहा हूँ, इससे क्यों नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें रेडियस है, डेंसिटी यूज नहीं हो रही है, हो रही है क्या, नहीं, तो यहां से देखो, यह formula क्या बन जाएगा एक r से r cancel तू टूजा 8 8 8 by 3 pi rho g और r square yes escape velocity जो आएगी वो directly proportional to radius हो गई तो यह r कहां से आगया अरे भीया r square का root ले लो r बचेगा की नहीं बचेगा बाकी सारी चीज़े constant देखो हो गई तो अब आपने क्या बोला twice the radius, radius डबल कर दी तो भाई यह वी डेश मतलब vp कितना आएगा two times escape velocity on earth मतलब answer is 22, खतम answer is 22, डबल भाई यह radius को डबल कर दिया तो escape velocity भी क्या हो जाएगी डबल हो जाएगी, simple है यह घुमाते हैं वस इस gravitation chapter में और कुछ भी नहीं है बच्चा इसी में गलती करता है मैं बार बार फिर से तीसरी बार कह रहा हूँ यह बात कि जो parameter सवाल में mention है, सवाल के formula को उसी form में लेकर आओ density और radius है तो density और radius लाओ बाकी हटाओ unless and until कोई चीज जो constant है जैसे यहाँ पर capital G जो होता है universal gravitational constant यह हमेशा constant बना रहता उससे कोई फरक ही नहीं पढ़ता आप कहीं पर भी बात करो उसके लिए clear है तो इन छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखना है बाकी सवाल तो अपने आप होते चले जाएंगे या सोरनो चलो the kinetic energy needed to project a body of mass m from the earth's surface of radius r to infinity अरे लो भाई देखो यह यहाँ पर हो आप अर्थ की surface पर हो और यहाँ मैं मान लेता हूँ अनन्त है यहाँ पर kinetic energy कितनी होनी चाहिए कि वो यहाँ तक पहुँच जाए क्या गर मैं बदाओ energy conservation simple सी बात है यहाँ का kinetic energy plus potential energy यहाँ की kinetic plus potential के वराबर होनी चीए लेकिन यह तो 0 होगी अनन्त पे पहुचा के रोकना है तो kinetic 0 और अनन्त पे potential को हम 0 मानते है अनन्त वही तो point कहलाता है अनन्त कौन सा point है अनन्त वो point है जहाँ पर किसी भी particle के लिए अर्थ mass अर्थ particle mass system की potential energy 0 होती है वही point को हम अनन्त कहते है यह concept है जो हमें पता होना चाहिए यस जैसे atom मैंसे electron को निकालते हैं और उसको बाहर करते ही वो अनन्त वाली state में आ जाता है ऐसी यहाँ अनन्त वाली state यह है जहाँ पर potential energy 0 है चलो यहाँ kinetic energy के रहेगी plus का potential energy आएगी minus का g capital m small m upon r बराबर g रो लो भहिया तो kinetic energy कितनी आएगी g capital m small m upon r यह तो option मैच ही नहीं कर रहा अब क्या गरूँ वही काम क्या g बराबर g capital m upon r square तो भहिया जी g m की जगे आएगा g r square clear yes or no तो चो क्या हो जाएगा रख के देखो पता लग जाएगा के बराबर g m की जगे आपने रख दिया g r square m as it is है और नीचे है capital r yes अब क्या गरूँ बताओ r ने मारा एक r को answer आगया m g r और ये आपको option number c में मिल गया m g r is the answer खतम अरे है या सौर नो clear है right clear है ऐसे ये भी clear होना चाहिए भाई यहाँ जीरो क्यों हुआ अनन्त पर kinetic energy 0 हमेशा होगी जरूरी नहीं है अनन्त पर kinetic energy हमेशा 0 होगी कोई जरूरी नहीं है लेकिन अनन्त पर potential energy 0 होगी ये हमेशा सकते है at infinity kinetic energy is not compulsory 0 क्योंकि कुछ सवालों में होगी यहाँ पर but but at infinity potential energy is always taken as 0 क्यों भहिया मैं ऐसे कह रहा हूँ क्योंकि अनन्त मतलब infinity is that position अनन्त जो है वो इस्तिती होती है where where potential energy of earth particle mass system earth particle mass system is taken as 0 देखो एक बात को समझना ऐसा हो सकता है कि इस वाले lecture के जो crash course extra stroke जो lecture है इस वाले chapter का जो extra stroke extra stroke numerical lecture जो आपको मिले उसमें कुछ सवाल common मिल सकते हैं दूसरी बात सारे extra stroke वाले जो numerical के जो lecture ले रहा हूँ वो सिर्फ मेरे उसमें मिलेंगे आप पहले extra stroke जो आपको मिल रहे न वो मेरे recording बहुत पहले कर चुका हूँ लेकिन बाद में यह decide हुआ कि MCQ देना है तो फिर मुझे यह session मैं यहाँ पर इनको conduct कर रहा हूँ चलो यह point समझ में आया इसको याद रखना भईया अनंद पे kinetic energy zero हो compulsory नहीं है पर potential zero होगी हमेशा क्योंकि इसको माना ही इस प्रकार से है या इसको इस chapter में define ही इस प्रकार से किया गया है ठीक है चलो आगे बढ़ता हूँ दो-तीन सवाल और बचे होंगे या अठारवा सवाल the escape velocity for a body projected vertically upward from the surface of earth is 11 km per second if the body is projected at an angle of 45 degree the vertical with the vertical the escape velocity सवाल ये है कि ये earth है इसकी radius r है आपने एक particle को सीधा थो किया तो आपकी escape velocity 11 km per second है escape velocity सवाल में बोल रहा है कि यदि यहाँ पर इसे vertical से 45 degree पर फेकू तो कितनी होनी चाहिए कोई फरक पढ़ेगा क्या नहीं answer is d angle से कोई फरक नहीं पढ़ता है जब 60 पे फेक लो जब कहीं फेक लो अनन्थ सब तरफ है ठीक है इसकाल इसके लिए जो अनन्थ बनेगा वो सब तरफ बनेगा सब तरफ अनन्थ है ठीक है समान उस पे चौर rotation about its axis ठीक है मान लेते है assume that the acceleration due to earth on the earth surface has the same value at the equator and the poles किसकी बात कर रहा है acceleration due to gravity at equator or at poles same है okay an object weighed by the spring balance gives the same reading at the equator as at height h above the poles h less than less than r the value of h is सवाल कोई समझ में आया सवाल में कह रहा है कि भाई आप poles पे जो value होती है वो equator के बराबर equator पे तो आती है g minus omega square r cos square 0 pole पे आएगी g minus omega square r cos square 90 तो यह तो 0 हो जाएगा तो यह वाली कहानी उसने पहले तो यहाँ पर mention करके दे रखी है मैंने बहुत ठीक है मान लेते हैं इसमें कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है अब सवाल के अनुसार वो क्या कह रहा है फिर से कह रहा है एक object जिसका वजन किया गया है एक spring balance से वो same reading देता है कहां पर equator पे भी और height h पर weight at equator बराबर weight at height h यह उसने बोला गया है अच्छा तो उसका तो कोई sense नहीं बना इससे देखो क्योंकि आप से इसमें h पूछा है यह weighted equator आएगा m और g at equator बराबर m और g at height h चलो m g at equator आएगा g minus omega square r cos square 0 बराबर m g at height h आएगा g 1 minus 2h upon r बोलो सही है क्या बोलो भाई यही करना है m से तो m cancel कर लो अब यहाँ पर options दियान से देखो बिल्कुल कुछ-कुछ मिलते हुए लग रहे है इसको लिखेंगे तो g minus omega square r बराबर g minus 2gh upon r चलो g से g cancel minus से minus cancel तो भाईया h बराबर आ रहा है omega square r square upon 2g यह मुझे answer मिल रहा है देखो r इदर जाएगा r square 2g इदर आएगा omega square r square upon 2g option number b में मिल रहा है कोई दिक्कत सर फिर यह काहे को दिया है equator पे poles पे same है अरे भाई वो confuse करने के लिए दे रहा है और कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है यह जबर्दस्ती है ताकि आप फस जाओ इस में से दिमाग लगा के ढूनते रहो और सवाल कहीं और ही है सवाल कहीं और ही है कोई मतलब भी नहीं है उस चीज का clear चलो last question और रहेगा same सवाल हो गए गया यह अच्छा यहाँ पर taken at a depth d below है मैं सभी सुचो same सवाल कैसे डाल दिया सवाल same है क्या लगबख same है equator और depth d की बात चल रही है चलो तो depth d पे निकाल लो भाई क्या दिक्कत है क्या करूँ मैं weight at equator बराबर weight at depth d इसे लिखूंगा mass into g at equator बराबर mass into g at depth d m तो कड़े आएगा यह आएगा g minus का omega square r बराबर यह आएगा g one minus का d upon r direct g को मत काट देना g minus omega square r बराबर g minus gd upon r काटा पीटी अब होगी तो g ने मारा g को minus से minus cancel बताओ d पूछा है d कितना आएगा omega square r बराबर gd upon r तो यहाँ से d बिटा आएगा omega square r square upon g कहां है omega square r square upon g option number a पे है वैसे common sense वाली बात बता हूँ d बराबर 2h अरे d बराबर 2h यह सवाल है ना 19 वा एच की जगए d y 2 रग दो बराबर omega square r square upon 2 g दोने मारा दो को d बराबर omega square r square upon g लो तो कि यह निकाल चुके थे तो एक ही पेपर में दो सवाल सेम तो नहीं आएंगे ना वैसे आ भी सकते हैं इस बात को यह मत करना don't underestimate the power of NTA आ सकते हैं भाई कभी भी कुछ भी हो सकता है NTA paper बनाती है पिछले साल oscillation waves का तो सवाल ही डालना भूल गई और current electricity भी इतनी महरवान हो गई 4-5 सवाल डाल दिये तो ऐसे ही होता है यह होता है बिटा NTA के paper में ठीक है तो मैंने इसको आपको answer बता दिया option number A is the correct answer and hence the numerical section of this chapter is finished तो gravitation के MCQ यहाँ पर finish होते है extra stroke वाला MCQ lecture आपको मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है that I cannot decide it right now but yes I know that कि मैंने वो करके रखे हैं क्योंकि मैं पहले ही कर चुका था उन lectures को बड़ चुकि demand उटने लगेगी हमको MCQ चाहिए तो भीया MCQ मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ खीक है sure okay so that's it for today आज के लिए बस इतना ही मुलाकात फिर से होगी अपनी आने वाले अगले lecture के दर्मियान तब तक के लिए